Hello learners, welcome to educational channel. इस एजुकेशनल चैनल पर मैं आप लोगों को NTA UGC NET paper two education subject का हर एक यूनिट पढ़ाती हूँ। आज हम लोग यूनिट नाइन सेक्शन सी से related quality control and assurance के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग Quality control को समझेंगे, then हम लोग Quality Assurance को समझेंगे। देखिए, Quality control बेसिकली क्या होती है, क्वालिटी मैनेजमेंट का एक पार्ट होती है। दोनों ही quality control and assurance दोनों ही क्वालिटी मैनेजमेंट का एक पार्ट है। यहाँ पर आपको देखा जाएगा या फोकस किया जाएगा किसके ऊपर, प्रोडक्ट के ऊपर। ठीक है, Quality control रिलेटेड होती है प्रोडक्ट के ऊपर, प्रोडक्ट की क्वालिटी के ऊपर। आपने किस तरह की एक्टिविटी किया है, टेक्निक किया है, यहाँ पर वो सारी चीज़ मायने नहीं रखती। आपकी प्रोडक्ट क्वालिटी बेस्ड हुआ है या नहीं उसको देखा जाएगा एंड आपकी प्रोडक्ट के डिफेक्ट को यहाँ पर आइडेंटिफाई किया जाएगा। कुछ स्पेसिफिक हम लोग स्टैंडर्ड्स पहले से डिटरमाइन करके रखते हैं, तो वो फुलफिल हुआ या नहीं आपकी प्रोजेक्ट में, उसको यहाँ पर फोकस किया जाएगा। हर एक इंडिविजुअल की आउटकम की कंप्लीयंस को फोकस किया जाएगा। वायरस Quality Assurance पर क्या होती है, आपकी प्रोसेसिंग के ऊपर फोकस किया जा रहा है। ठीक है, यहाँ पर आपकी टेक्निक को देखा जाएगा, आपकी एक्टिविटी को देखा जाएगा। जब पूरी की पूरी प्रोसेसिंग पर ही क्वालिटी बेस्ड होगा तो ऑब्वियस बात है कि आपकी आउटपुट भी अच्छा होगा। इसीलिए Quality Assurance पर आउट के आउटपुट पर फोकस नहीं किया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ किया जाएगा तो प्रोसेसिंग पर, क्योंकि प्रोसेसिंग अच्छा होगा तो वर्कर को या मैन्युफैक्चरर को पता होगा कि आउटपुट अच्छा है। ठीक है, तो आउटपुट के लिए चिंतन करने की उनको कोई ज़रूरत नहीं है, उनके अंदर एक अच्छा कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए यहाँ पर हर एक चीज़ प्लान एंड सिस्टमेटिक एक्टिविटी के थ्रू होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग डेफिनेशन को जानेंगे। नेक्स्ट है कि Quality Assurance का डेफिनेशन क्या है। ये एक सेट ऑफ एक्टिविटी है जिसके थ्रू हम लोग पूरी की पूरी प्रोसेस को देखेंगे, प्रोसेस की क्वालिटी को देखेंगे। एंड Quality control क्या होती है, ये एक ऐसा सेट ऑफ एक्टिविटीज है जहाँ पर हम लोग सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्ट के ऊपर फोकस करेंगे। ठीक है, यहाँ पर प्रोडक्ट के डिफेक्ट्स को आइडेंटिफाई करेंगे, क्योंकि ये कंट्रोल है ना, तो यहाँ पर प्रोडक्ट्स की डिफेक्ट्स को आइडेंटिफाई करते हुए हम लोग क्वालिटी को नियंत्रित करेंगे। नेक्स्ट हम लोग फोकस करेंगे किसके ऊपर, Quality Assurance का एंड Quality control का। देखिए, Quality Assurance के लिए हम लोग प्रोडक्ट जो प्रोएक्टिव क्वालिटी प्रोसेस है उसके ऊपर ध्यान देंगे। प्रोएक्टिव मतलब आउटकम्स की पहले ही आपको प्रोसेस में ध्यान देना है। ठीक है, so proactive quality process, confidence build होगा। प्रेडिक्टेबिलिटी क्यों है, क्योंकि आउटकम डिफेक्टिव होने से आपको प्रेडिक्ट कर रहा है। प्रोसेस को एनालिसिस करना एंड इम्प्रूव करना।
अब नेक्स्ट देखो Quality control, ये एक रीएक्टिव, रीएक्टिव मतलब एक्टिव मतलब आपकी काम को दोबारा करना होगा। क्यों? क्योंकि देखिए डिफेक्ट को तो आप पहले आइडेंटिफाई करोगे फिर उसको करेक्शन करोगे, सो आपको क्या करना होगा, रीवर्क करना होगा, इसीलिए it is a reactive process. यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक आउटपुट एंड प्रोडक्ट के ऊपर ही फोकस किया जाएगा। नेक्स्ट हम लोग गोल को समझेंगे। Quality Assurance का गोल क्या है कि पूरी की पूरी प्रोसेस को इम्प्रूव करना, ठीक है, जिसके थ्रू कोई भी डिफेक्ट्स अराइज ना हो। Quality control का क्या गोल्स होती है कि अगर डिफेक्ट्स होगा तो आइडेंटिफाई करो, ठीक है, आफ्टर आप प्रोडक्ट is developed, मतलब प्रोडक्ट को डेवलप्ड होने के बाद उसको, उसकी जो डिफेक्ट्स है उसको आइडेंटिफाई करो, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अप्रोचेस। Quality Assurance का अप्रोचेस क्या है, देखिए यहाँ पर जो गुड क्वालिटी है, ठीक है, उसको मेंटेन रखना, ठीक है, प्रोसेसिंग में यहाँ पर असेसमेंट होगा एडिक्वेटली, जैसे कि पीरियोडिक कॉन्फ्रेंस ऑडिट, जिसके थ्रू आपकी पूरी सिस्टम की काम को यहाँ पर एश्योर करती है क्वालिटी के ऊपर बेस करके। नेक्स्ट है Quality control, जहाँ पर आप फाइंड आउट करोगे डिफेक्ट्स को एंड उस डिफेक्ट को एलिमिनेट भी करोगे, ठीक है, रिड्यूस भी करोगे, जिसके थ्रू आपको कुछ टूल्स की एंड इक्विपमेंट की ज़रूरत होगा, जिस टूल्स एंड इक्विपमेंट्स के थ्रू आप फाइंड आउट एंड एलिमिनेट कर सकते हो आपकी प्रोडक्ट के डिफेक्ट्स को। अच्छा, अब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, Quality Assurance का रिस्पॉन्सिबिलिटी देखिए, एवरीवन वन टीम इन्वॉल्व, ठीक है, एक टीम होगा, ठीक है, एक टीम में हर एक जो वर्कर्स काम करेगा एज ए टीम काम करेगा और यहाँ पर प्रोडक्ट को डेवलप करेगा। प्रोडक्ट को डेवलप करने का मतलब होती है यहाँ पर प्रोसेसिंग करेगा प्रोडक्ट को, प्रोडक्ट की प्रोसेसिंग पर ही तो प्रोडक्ट डेवलप होती है, राइट। तो इसीलिए सभी वर्कर एज ए टीम काम करेगा और प्रोडक्ट को प्रोसेसिंग के थ्रू डेवलप करेगा, ठीक है, यही रिस्पॉन्सिबल होती है Quality Assurance का, इसीलिए इसको क्रॉस फंक्शन टीम कहा जाता है। तो क्रॉस फंक्शन टीम क्या है, जहाँ पर एज ए टीम सब काम करेगा, ठीक है, हर एक टीम मेंबर का रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है प्रोसेसिंग को देखना, उसको हम क्रॉस फंक्शन टीम कहते हैं। और Quality control का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है कि सिर्फ और सिर्फ एक स्पेसिफिक टीम होगा, ठीक है, जो टीम आपकी Quality control की डिफेक्ट्स को आइडेंटिफाई करेगा। मगर Quality Assurance के लिए क्या होगा, ऑर्गेनाइजेशन की हर एक मेंबर रिस्पॉन्सिबल होगा प्रोसेसिंग में, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, Quality Assurance का एग्जाम्पल होती है वेरिफिकेशन एंड Quality control का एग्जाम्पल्स होती है वैलिडेशन एंड सॉफ्टवेयर टेस्टिंग।
आपको स्टैटिस्टिकल टेक्निक देख लो, Quality Assurance के लिए है कि व्हेन अप्लाइड टू प्रोसेस, जब प्रोसेसिंग अप्लाई हो रही है, ठीक है, it become a quality assurance. जैसे कि प्रोसेस की इनपुट्स, ऑपरेशनल परमानेंट्स, ठीक है, इन सभी चीज़ों के लिए स्टैटिस्टिकल प्रोसेस कंट्रोल की ज़रूरत होती है। मतलब हम जब प्रोसेसिंग करेंगे तब को स्टैटिस्टिकल टेक्निक की भी ज़रूरत होगा जो कि हमारी प्रोसेसिंग क्वालिटी को मेंटेन करेंगे। अब स्टैटिस्टिकल Quality control के थ्रू हम लोग क्या करेंगे, प्रोडक्ट्स के फिनिश प्रोडक्ट मतलब आउटपुट के ऊपर ध्यान देंगे। Quality Assurance को हम मैनेजरियल टूल कहते हैं, ठीक है, मैनेज करते हैं प्रोसेस को और डिफेक्ट को करेक्शन करते हैं कौन, Quality control, इसीलिए यहाँ पर करेक्टिव टूल कहा जाता है Quality control को। अब कुछ एक्शंस, जैसे कि Quality Assurance के लिए हमें क्या करना होगा, ट्रेनिंग देना होगा कि हर एक वर्कर या फिर हर एक मैन्युफैक्चर प्रोसेसिंग पर सही से काम करेंगे, इक्विपमेंट सही होना चाहिए एंड क्वालिटी ऑडिट्स होना चाहिए, ठीक है। अब देखो कंट्रोल करना, कंट्रोल पर हम लोग क्या देखते हैं, आउटपुट पर डिफेक्ट्स को देखते हैं, राइट्स। और इंस्पेक्शन भी तो वही चीज़ है जहाँ पर डिफेक्ट्स को देखा जाता है, राइट। तो inspection, testing, check point review, ये सभी इंस्पेक्शन से ही रिलेटेड है। सो Quality control की जो काम है वो इंस्पेक्शन से जुड़ा हुआ है। इंस्पेक्शन का काम क्या होती है, इंस्पेक्शन का काम होती है जहाँ पर हम लोग पूरी प्रोडक्ट की जो आउटपुट है उस आउटपुट को देखते हैं कौन सी प्रोडक्ट ठीक है, नॉन डिफेक्टिव है और कौन सी प्रोडक्ट डिफेक्टिव है, ठीक है। अगर डिफेक्टिव है तो वह कहाँ पर है और उसको करेक्शन करते हैं कौन, इंस्पेक्शन मेथड्स। तो वही चीज़ Quality control भी करते हैं। तो यहाँ पर ये एक ऐसा एक्टिविटी होती है जहाँ पर हम लोग डिफेक्ट को आइडेंटिफाई करते हुए हम लोग डिफेक्ट को एलिमिनेट करते हैं, वो होती है हमारी Quality control. और जिस एक्टिविटी से करते हैं वो होती है inspection, testing and check point review. Clear? तो लर्नर्स देखिए हमारी Quality control and assurance भी ख़त्म हो चुकी है, बहुत डिटेल्स में पढ़ाया है, ठीक है। तो अगर लेसन अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for listening me, always share knowledge and be happy. Bye bye.